हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं allstudyeasily चैनल। आज हम पढ़ेंगे रासायनिक समीकरण, जो क्लास टेंथ का इम्पोर्टेंट टॉपिक है। ये हमेशा क्वेश्चंस आपके बोर्ड एग्जाम में आते हैं कि रासायनिक समीकरण को संतुलित करें। ठीक है, तो देखिए ये है लेफ्ट हैंड साइड और ये है राइट हैंड साइड। देखिए लेफ्ट हैंड साइड को हम अभिकारक कहते हैं और राइट हैंड साइड को हम कहते हैं उत्पाद। देखिए, और ये जितने भी लिखे हैं ये ये सब होते हैं तत्व। N O H, H two S O four, N A two S O four plus H two O, ये सब क्या हैं आपके तत्व हैं। अब इन तत्वों में देखिए आपको संख्याएं भी दी हैं। ठीक है, तो ये तत्वों की संख्या है। तो देखिए जो लेफ्ट हैंड साइड पे तत्व हैं और उनकी संख्या है, इसमें अगर जितने तत्व की संख्या है तो उसमें जो राइट हैंड साइड है आपका, इसमें भी तत्वों की संख्या समान होनी चाहिए, तो आपका समीकरण संतुलित कहलाता है। ठीक है, अगर मान लीजिए यहाँ पाँच है और यहाँ पे चार है तो ये संतुलित आपका नहीं होगा। अगर यहाँ पाँच है तो यहाँ पे भी पाँच होना चाहिए, यानी कि लेफ्ट हैंड पे पाँच है तो राइट हैंड पे भी पाँच होगा, तो आपका ये समीकरण संतुलित हो जाएगा। ठीक है, अभी ये क्या है, असंतुलित समीकरण है। अब हम इसे संतुलित करेंगे। सबसे पहले देखिए यह है अभिकारक, तो हम यहाँ लिखेंगे अभिकारक कारक, और ये क्या है हमारा इधर वाला राइट हैंड साइड उत्पाद। ये मैंने अपनी पहली वीडियो में भी बताया है अभिकारक और उत्पाद क्या है। अगर आपको अभिकारक और उत्पाद की वीडियो चाहिए तो वो एंड स्क्रीन में मिल जाएगी, मैं आप, आपको लगा दूंगी एंड स्क्रीन में, आप देख लेना। ठीक है, और अगर आपको इससे पहले वाले समीकरण, इस वाले समीकरण की वीडियो चाहिए तो वो भी आपको एंड स्क्रीन में मिल जाएगी। तो देखिए सबसे पहले हम लिखेंगे यहाँ एन। देखिए मैंने अगली वीडियो में बताया एन क्या होता है आपका सोडियम। देखिए एन में कितने दे रखे हैं आपको, संख्या कितनी है, कुछ भी नहीं है तो यहाँ पे मानते हैं हम एक। ओ यानी कि ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की संख्या कितनी है, कुछ भी नहीं है तो यहाँ पे भी हमने मान लिया एक। एच यानी कि हाइड्रोजन, यहाँ पे भी कुछ भी नहीं है तो हमने मान लिया एक। इसमें यानी कि एक एक छुपा होता है, कुछ नहीं होता है तो उसमें एक छुपा होता है। ये हमारा एक ग्रुप बन गया। अब हम सेकंड वाले में आते हैं। एच की कितनी संख्या दे रखी है, दो। अब एस है यानी कि सल्फर, सल्फर की कितनी दे रखी है, कुछ भी नहीं है तो हमने मान ली एक। फिर आपका बचा ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की कितनी दे रखी है आपको, साफ साफ लिखा है चार, तो हमने यहाँ पे लिख दिया चार। ये हमारा एक समूह और बन गया। अब हम पहुंचेंगे लेफ्ट हैंड साइड पे। एन ए कितना, हाँ एन ए कितना दे रखा है आपको, दो, साफ साफ लिखा है। एच यानी कि सल्फर कितना दे रखा है, कुछ नहीं है तो यहाँ पे एक है। ओ ऑक्सीजन कितना दे रखा है, चार, साफ साफ पता चल रहा है। ये आपका एक ग्रुप बन गया। ये लेफ्ट हैंड साइड है, ये राइट हैंड साइड है। अब देखिए हाइड्रोजन साफ साफ लिखा है दो है, ऑक्सीजन कितना है, कुछ नहीं है तो एक है। ये एक ग्रुप बन गया आपका। अब हम देखेंगे इनमें तत्वों की संख्या कि सेम है या नहीं है।
सोडियम कितना है, एक है। यहाँ सोडियम देखिए कितना है, राइट हैंड पे दो है। तो यहाँ हम क्या करेंगे, दो से गुणा करेंगे, क्योंकि यहाँ एक है, यहाँ पे दो है, तो ये अभी बैलेंस नहीं है, अभी ये असंतुलित है। जब यहाँ दो है तो यहाँ पे भी दो होना चाहिए, अगर यहाँ दो होता यहाँ दो होता तो ये क्या होता है, यहाँ पे संतुलित होता। तो हमने दो से गुणा, तो ये दो इन तीनों में ही गुणा होगा, तो दो एक कम दो, दो एक कम दो, दो एक कम दो। अब देखते हैं हम संख्या, सोडियम है दो, सोडियम है दो, ऑक्सीजन है दो, तो यहाँ पे भी ऑक्सीजन है आपका एक है यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे हम दो से गुणा करेंगे, ठीक है। अब ये दो भी इन दोनों में गुणा होगा, ठीक है, समझ में आ रहा है इतना आपको। तो देखिए ये दो इन दोनों से गुणा करेगा, दो दूनी चार, दो एक कम दो। अब फिर हम तत्वों की संख्या देखेंगे समान है या नहीं। सोडियम है दो, सोडियम है दो, ऑक्सीजन है दो, ऑक्सीजन है दो, हाइड्रोजन है दो, हाइड्रोजन है यहाँ पे चार। तो देखिए, और यहाँ पे देखिए हाइड्रोजन दो दो कितने हो गए, चार हो गए, तो यहाँ पे भी हाइड्रोजन है चार। सल्फर है एक, ठीक है, सल्फर है एक, ऑक्सीजन है कितना चार, ऑक्सीजन है कितना चार। समझ में आ गया। देखिए यहाँ ऑक्सीजन दो है तो यहाँ पे भी दो है, यहाँ ऑक्सीजन चार है तो यहाँ पे भी ऑक्सीजन चार है। तो ये आपका क्या हो गया, अब समीकरण संतुलित हो गया। अब देखिए जिस जिसमें हमने गुणा किया है उसको आप यहाँ समीकरण में लिख देंगे तो ये पूरी तरीके से समीकरण संतुलित हो जाएगा। देखिए दो यहाँ गुणा करा तो हमने यहाँ पे लिख दिया दो, ठीक है, दो यहाँ गुणा करा तो हमने यहाँ पे लिख दिया दो। तो ये हमारा समीकरण अब क्या हो गया, पूरी तरीके से संतुलित हो गया। I hope आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन जरूर दबाना आगे वाले पार्ट के लिए कि जब मैं और समीकरण सॉल्व कराऊँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आए, इसलिए बेल आइकन जरूर दबाना। तो देखिए एक बार और एक्सप्लेन कर देती हूँ आपको मैं। देखिए ये होते हैं अभिकारक और ये होते हैं उत्पाद। यह राइट हैंड साइड है और ये लेफ्ट हैंड साइड है, और ये जितने भी लिखे हैं इनको कहते हैं तत्व, और तत्वों में ये संख्या दी जाती हैं। तो ये संख्या क्या है, भिन्न भिन्न यानी कि अलग अलग होती है। आपको इसको बैलेंस करना होता है, यानी कि यहाँ चार है तो यहाँ पे भी चार होना चाहिए, तो ये समीकरण संतुलित होता है। अगर यहाँ पे तीन है और यहाँ पे चार है तो ये समीकरण असंतुलित है, ठीक है। इस तरीके से आपने समझना होता है कि समीकरण संतुलित है या असंतुलित है। तो ये हो गया अभिकारक, ये हो गया उत्पाद। हमें अभिकारक और उत्पाद दोनों की संख्या समान करनी होती है। तो यहाँ पे हमने एन लिखा, एन में कुछ नहीं है तो हमने एक लिख दिया, ऑक्सीजन में कुछ नहीं है तो एक लिख दिया, हाइड्रोजन में कुछ नहीं है तो एक लिख दिया। फिर हाइड्रोजन के दो हैं, सल्फर का एक है, ऑक्सीजन का चार है। ऐसे राइट हैंड में आपका सोडियम का दो दो दे रखा है, सल्फर एक दे रखा है, ऑक्सीजन चार दे रखा है, हाइड्रोजन दो दे रखा है, ऑक्सीजन एक दे रखा है। फिर आप क्या करेंगे, इनको देखेंगे, यहाँ पे सोडियम का एक है, यहाँ पे सोडियम का दो है, तो आप यहाँ पे दो से गुणा कर देंगे। अब ये दो इन तीनों में ही गुणा होगा, दो एक कम दो, दो एक कम दो, दो एक कम दो, इन तीनों में ये गुणा हो गया। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे सोडियम ए दो है तो यहाँ पे भी सोडियम दो है, ऑक्सीजन दो है तो यहाँ देखिए ऑक्सीजन एक है, अभी ये संतुलित नहीं है तो यहाँ आप दो से गुणा कर देंगे। तो देखिए दो दूनी चार, दो एक कम दो। अब देखते हैं सोडियम है दो, यहाँ पे सोडियम है दो। देखिए फ्रेंड्स बाहर बहुत बच्चे हल्ला कर रहे हैं तो उनको आप इग्नोर कीजिएगा। ठीक है, तो यहाँ देखिए दो है तो यहाँ पे भी दो है, ऑक्सीजन दो है, ठीक है, ऑक्सीजन यहाँ पे भी दो हो गया, हाइड्रोजन दो है और यहाँ पे भी हाइड्रोजन दो है, दो दो हो गए चार, तो यहाँ देखिए हाइड्रोजन है चार। फिर सल्फर आपका एक है, सल्फर एक है, ऑक्सीजन चार है, ऑक्सीजन चार है यहाँ पे। ठीक है, तो ये आपका संतुलित हो गया। अब जहाँ जहाँ आपने गुणा कर रखा है उसको आप इस समीकरण पे लिख दीजिए। देखिए ये दो है तो यहाँ हमने दो लिख दिया, यहाँ गुणा करा तो हमने यहाँ पे दो लिख दिया। तो इस तरीके से समीकरण को संतुलित किया जाता है। और ये आपका बोर्ड एग्जाम में जरूर दो नंबर का क्वेश्चन आता है और तीन समीकरण आपको दिए जाते हैं दो दो नंबर के, तो आपके टोटल हो जाते हैं छः मार्क्स। अगर छः मार्क्स लाना है आपने तो इस तरीके से करके आइएगा, आपको पूरे पूरे छः मार्क्स मिलेंगे। Thank you. अब हम नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे और बेल आइकन जरूर दबाएं नेक्स्ट वीडियो के लिए। Thank you.